खुशियों के सावन को ये दिन लाता है, साल में सिर्फ एक ही बार दिन ये आता है, आया जन्मदिन तेरा।
क्या दोस्तों आप भी चाहते हो अपने सिस्टर के बर्थडे के लिए कुछ इस प्रकार का एक happy birthday वाला WhatsApp status video क्रिएट करके विश करना? तो आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी को सिखाऊंगा कुछ इस प्रकार का आपको happy birthday वाला WhatsApp status video किस तरह से क्रिएट करना है। और दोस्तों इस तरह का birthday status video आप लोग किसी की भी पिक्चर से बना सकते हो। अगर दोस्तों खुद से क्रिएट करना चाहते हो तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर एंड तक देखते रहो। अगर दोस्तों मेरे से क्रिएट करवाना चाहते हो कोई भी स्टेटस वीडियो तो प्लीज़ मुझे कॉमेंट या इंस्टाग्राम पर ज़रूर मैसेज करना, नहीं तो दोस्तों आप लोग इस नंबर पर भी कांटेक्ट कर सकते हो। तो दोस्तों इस तरह का happy birthday वाला WhatsApp status video क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको KineMaster ऐप को ओपन करना है। और दोस्तों आप लोग KineMaster ऐप को जैसे ओपन करोगे आपका KineMaster इंटरफेस आपको कुछ इस प्रकार का दिखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको न्यू प्रोजेक्ट के ऑप्शन में आपको क्लिक करना है और दोस्तों आपको सिलेक्ट करना है थ्री इस टू फोर रेशियो को। इसको सिलेक्ट करने के बाद आपको नीचे क्रिएट के ऑप्शन में क्लिक करके आपको एक बार बैक आ जाना है, ठीक है। लेफ्ट साइड के मिडिल में आपको सेटिंग ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करके नीचे दोस्तों आ जाना है एडिटिंग पर और आपको दोस्तों ऊपर डिफ़ॉल्ट फोटो ड्यूरेशन को करना है फोर सेकेंड। इस तरह से आपको दोस्तों फोर सेकेंड पर रेड लाइन लेकर आ जाना है। तो फोटो मतलब दोस्तों फोटो का जो लेंथ है आपको फोर सेकंड का दिखने को मिलेगा। और फोटो डिस्प्ले मोड को आपको मिडिल में फुल स्क्रीन कर लेना है। ये दोनों सेटिंग करने के बाद आपको बैक आ जाना है और आपको दोस्तों मीडिया ऑप्शन पर जाकर कम से कम दस से बारह फोटो ऐड करना है थर्टी सेकेंड वीडियो के लिए। दोस्तों यहाँ पर आपको फोटो को ऐड करने के बाद आपका वीडियो का इंटरफेस कुछ इस प्रकार का दिखने को मिलेगा। अगर दोस्तों फोटो ऐड करने के बाद अगर आपका फोटो का साइज मान लो कुछ इस प्रकार से फ्रेम से अगर छोटा हो रहा है तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जो दोस्तों आपको नीचे फोटो दिखने को मिल रहा है यहाँ पर आपको क्लिक करना है और आपको यहाँ पर पेन एंड जूम का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्लिक करके दोनों उंगली से दोस्तों ये जो फोटो है इसमें आपको जूम करना है, ठीक है। जैसे दोस्तों जूम करने के बाद फुल स्क्रीन हो जाएगा, इसको आपको छोड़ देना है और आपको साइड में जो डबल लाइन है इसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका फोटो बहुत अच्छे से एडजस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रोसेस से आपको वीडियो के एंड तक सही फोटो को एडजस्ट करना है, जो कि मैं पहले से ही कर चुका हूँ। तो नेक्स्ट आपको दोस्तों ये जो माइनस का आइकन आपको मिल रहा है दोनों फोटो का मिडिल में, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और आपको क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको दोस्तों यहाँ पर एक ट्रांजेक्शन इफेक्ट को ऐड करना है, ठीक है, ब्लॉक वेब ब्लर, ठीक है। ये जो ब्लॉक वेब वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट है इसके अंदर में आपको लगभग दस ट्रांजैक्शन इफेक्ट मिलेगा, ठीक है। तो आपको जो बेटर लगता है दोस्तों उसमें आपको ऐड कर लेना है। आप अगर दोस्तों आप लोग एक से दस तक ऐड करोगे वो भी ठीक है। अगर दोस्तों आपको जो पसंद है उसको आपको ऐड कर लेना है कुछ इस प्रकार से वीडियो के एंड तक, ठीक है। तो मैं फटाफट से दोस्तों वीडियो के एंड तक मैं ब्लॉक वेब वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट को ऐड कर लेता हूँ। और दोस्तों ये जो ब्लॉक वेब वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट है, अगर दोस्तों अगर आपका KineMaster में नहीं है तो ये ये जो होम वाला आइकन में, इस होम वाला आइकन पर जाकर आपको डाउनलोड कर लेना है।
दोस्तों ब्लॉक वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट वीडियो के एंड तक ऐड करने के बाद स्टार्टिंग पोजीशन पर आकर फर्स्ट फोटो का लेंथ को आपको कुछ इतना दूर तक आपको कमा लेना है। कमाने के बाद एंड पोजीशन पर जाकर एंड पोजीशन का फोटो का लेंथ करीब थर्टी सेकंड के आसपास रखना है और फोटो में क्लिक करके आपको दोस्तों ये जो सीजर वाला ऑप्शन है इसमें आपको क्लिक करके आपको राइट साइड ट्रिम करना है। ट्रिम करने के बाद आपका वीडियो का इंटरफेस कुछ इस प्रकार का मिलेगा और दोस्तों यहाँ पर जो आपको एक एरो मिल रहा है इसमें क्लिक करके वीडियो को सेव कर लेना है। दोस्तों वीडियो को सेव करने से पहले आपको रेजोल्यूशन को टेन एटी और फ्रेम रेट को सिक्सटी एफ और नीचे जो ब्राइट है इसको आपको कर लेना है दोस्तों करीब नाइन एम ई पी एस के करीब, ठीक है। और आपको ले चले जाना है, मतलब दोस्तों इस वीडियो को आपको इस प्रकार से सेव करना है, ठीक है, जो कि वाला वीडियो मैं पहले से ही सेव कर चुका हूँ। तो आपको दोस्तों वीडियो को सेव कर लेने के बाद पूरा बैक आ जाना है और ऊपर वाला प्रोजेक्ट को थोड़ा बगल में थ्री डॉट पर क्लिक करना है। आपको डुप्लीकेट पर क्लिक करना है और आपको सिलेक्ट करना है sixteen is to nine ratio को। नेक्स्ट आपको डुप्लीकेट में फिर से क्लिक करना है और आपको ऊपर वाला प्रोजेक्ट को ओपन करना है। तो आपका वीडियो का इंटरफेस कुछ इस प्रकार का मिलेगा। तो दोस्तों आपने जिस तरह से फर्स्ट वीडियो में दोस्तों फोटो को जूम किया था, पेन एंड जूम के ऑप्शन पर जाकर सेम प्रोसेस इसमें भी आपको करना है, ठीक है। इस प्रकार से फोटो को जूम करना है, डबल लाइन में क्लिक कर लेना है। जितना फोटो है दोस्तों सभी फोटो को कुछ इस प्रकार से आपको एक एक करके वीडियो के एंड तक आपको जूम कर लेना है, ठीक है। तो दोस्तों मैं फटाफट से कर लेता हूँ। तो दोस्तों वीडियो के एंड तक जूम करने के बाद आपको स्टार्टिंग पोजीशन पर आकर आपको दोस्तों ये जो ब्लॉक वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट है इसको आपको चेंज करके सिलेक्ट करना है मिनी सर्कल को, ठीक है। सभी को आपको चेंज करके मिनी सर्कल को ऐड कर लेना है और आपको फन ट्रांजैक्शन इफेक्ट के अंदर मिलेगा, जो कि दोस्तों फन ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको KineMaster में फ्री में ही मिल जाएगा, कहीं से आपको डाउनलोड करने का ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको वीडियो के एंड तक फन ट्रांजैक्शन इफेक्ट को ऐड करने के बाद आपको आ जाना है स्टार्टिंग पोजीशन में और फोटो में क्लिक करके इस प्रकार से आपको फोटो का जो विग्नेट है आपको इस प्रकार से आपको एक एक करके ऑन करते हुए वीडियो के एंड तक कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट स्टार्टिंग पोजीशन पर आकर लेयर ऑप्शन में क्लिक करना है, इफेक्ट ऑप्शन पर जाकर बेसिक इफेक्ट पर आना है और आपको ब्लर वाला इफेक्ट को ले लेना है। लेने के बाद इस प्रकार से वीडियो के चारों ओर ब्लर करना है। सेटिंग ऑप्शन पर जाकर ब्लर का लेंथ थ्री रखना है और इस तरह से आपको ब्लर को लेकर चले जाना है वीडियो के एंड तक। नेक्स्ट स्टार्टिंग पोजीशन पर आकर लेयर ऑप्शन में क्लिक करना है और मीडिया ऑप्शन पर जाकर दोस्तों आपको टेम्पलेट वीडियो को ऐड करना है। दोस्तों टेम्पलेट वीडियो को ऐड करने के बाद आपको दोस्तों इसको फिल स्क्रीन कर लेना है, स्प्लिट स्क्रीन पर जाकर, और आपको दोस्तों नीचे मिलेगा आपको ब्लेंडिंग ऑप्शन, आपको कर लेना है स्क्रीन। स्क्रीन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको फिर से बैक आ जाना है और लेयर ऑप्शन में फिर से क्लिक करके इस बार आपको मीडिया ऑप्शन पर जाकर एक्सपोर्ट वाला वीडियो को लेना है। दोस्तों एक्सपोर्ट वाला वीडियो को लेने के बाद यहाँ पर आपको जो फ्रेम मिल रहा है इसके अंदर में दोस्तों आपको बहुत अच्छे से ये वाला वीडियो को आपको एडजस्ट करके आपको बैठाना है, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बॉर्डर का लाइन मुताबिक वीडियो को बैठाने के बाद इस प्रकार से इसको जूम कर लेना है। ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करके सेंड टू बैकवर्ड पर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको दोस्तों ये तीनों फ्रेम में फोटो एडजस्ट करना है। तो इसके लिए लेयर ऑप्शन पर जाकर आपको मीडिया ऑप्शन पर क्लिक करके कोई भी एक फ़ोटो को पहले लेना है।
दोस्तों फोटो को लेने के बाद आपको क्रॉपिंग ऑप्शन पर जाकर मार्क्स ऑन करना है और शेप्स में जाके आपको सर्कल वाला शेप्स को ले लेना है। लेने के बाद दोस्तों सर्कल को थोड़ा ऊपर इस तरह से करना है और आपको मिडिल में फ़ोटो को एडजस्ट करके जूम करके बैठ लेना है। और आपको क्या करना है, इसका साइज़ आपको थोड़ा कमाना है। आप दोस्तों जो फ्रेम में फ़ोटो एडजस्ट करना चाहते हो तो उस फ्रेम के ऊपर आपको सही से एडजस्ट करके फ़ोटो को आपको बैठना है। थ्री डॉट पर क्लिक करके सेंड टू बैक पार्ट पर क्लिक करना है और फोटो को दोस्तों फ्रेम में इस तरह से एडजस्ट कर लेना है। नेक्स्ट आपको दोस्तों फोटो का लेंथ इस प्रकार से वीडियो के एंड तक आपको लेकर जाना है, ठीक है। और दोस्तों इसी प्रोसेस से आपको नीचे दो वाला फ्रेम में फोटो को ऐड कर लेना है। तीनों फोटो को अच्छे से एडजस्ट करने के बाद लेयर ऑप्शन में क्लिक करके मीडिया ऑप्शन पर जाना है और दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, एक आपको म्यूजिक लाइन वाला वीडियो को दोस्तों ऐड करना है, ठीक है। ऐड करने के बाद इसका साइज आपको थोड़ा कमाना है और आपको दोस्तों ब्लेंडिंग ऑप्शन नीचे मिलेगा, इसमें आपको क्लिक करके स्क्रीन पर क्लिक करना है और आपको इस जगह पर बैठ लेना है, ठीक है। अगर दोस्तों इसमें म्यूजिक मिलेगा तो मिक्सर ऑप्शन पर जाकर म्यूजिक को म्यूट करना है और लेयर ऑप्शन पर जाकर टेक्स्ट ऑप्शन पर आना है और दोस्तों इसका नाम आपको लिख लेना है, ठीक है। नाम लिखने के बाद डबल ए के ऑप्शन पर जाकर आपका जो भी फ्रंट स्टाइल है उसको आपको सिलेक्ट करके आपको दोस्तों थोड़ा इस तरह से जूम करके इस जगह पर आपको बैठ लेना है। बैठने के बाद दोस्तों इसका जो लेंथ है आपको पकड़ के इसको वीडियो के एंड तक आपको लेकर जाना है, ठीक है। और दोस्तों वीडियो के एंड तक ले जाने के बाद आपको आ जाना है वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में। और नेक्स्ट आपको दोस्तों ये जो ऑडियो ऑप्शन है इसमें क्लिक करके सॉन्ग ऑप्शन पर जाना है और आपको जो भी सॉन्ग बर्थडे के लिए बेटर लगता है उस पर दोस्तों क्लिक करके प्लस वाला आइकन में जैसे क्लिक करोगे दोस्तों सॉन्ग नीचे ऐड हो जाएगा। और सॉन्ग ऐड हो जाने के बाद दोस्तों आपको एक बार वीडियो को प्ले करके देख लेना है आपका वीडियो किस तरह से एडिटिंग हुआ है। अगर दोस्तों मेरे तरह एडिटिंग क्रिएट करते हुए कोई भी दिक्कत आ रहा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही था। वीडियो को आप सभी को अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। तो मिलते हैं दोस्तों एक न्यू इंटरेस्टिंग न्यू वीडियो के साथ। तो आज के वीडियो में इतना ही था।